सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो सैमसंग ने अपना नया स्मार्टफोन एफ सीरीज के अंदर लॉन्च कर दिया और ये स्मार्टफोन है Samsung Galaxy F52 5G। Basically इस स्मार्टफोन को सैमसंग ने चाइना के अंदर लॉन्च किया है, लेकिन जहां तक लग रहा है कि आप लोगों को मई के एंड तक या फिर जून के ये जून के स्टार्टिंग में ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन अभी भी ये कंफर्म नहीं कि क्या सैमसंग मतलब एफ सीरीज़ के अंदर ही लॉन्च करेगा या फिर एम सीरीज़ या फिर ए सीरीज़, तो ये तो आने के बाद पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, ये स्मार्टफोन इंडिया के अंदर हंड्रेड परसेंट यहाँ पर लॉन्च होगा। तो सैमसंग ने लॉन्च कर दिया है Samsung Galaxy F52 5G, जो कि सैमसंग के एफ सीरीज़ का पहला फाइव जी स्मार्टफोन यहाँ पर होने वाला है। फ़ोन का स्पेस अगर हम लोग प्राइसिंग की बात करें तो चाइना में एक ही वेरिएंट लॉन्च किया, आठ G B RAM one twenty eight G B internal storage, और उस स्मार्टफोन की प्राइसिंग यहाँ पर सैमसंग ने रखा है लगभग बाईस हज़ार पाँच सौ रुपीज़। अब अगर इस प्राइसिंग प्राइस कैटेगरी में इंडिया में भी लॉन्च करता है तो मेरे ख्याल से लोगों को ये स्मार्टफोन यहाँ पर पसंद आएगा, क्योंकि जो स्पेस है ये मुझे पर्सनली ठीक लगा, क्योंकि स्पेस में कोई कमी नहीं है जो आप लोग बोल सकते हैं कि होना चाहिए। हालांकि सैमसंग ने काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन यहाँ पर दिया है स्पेस को देखते हुए। 6.6 इंचेस का आप लोगों को यहाँ पर एक डिस्प्ले मिलता है जो कि full H D T F T display है। अब ये I P S T F T display है, ये फिर एल सी डी डिस्प्ले, ये तो आने के बाद पता चल जाएगा। लेकिन हाँ, आपको टी एफ टी डिस्प्ले यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन आप लोगों को वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट इस स्मार्टफोन के साथ मिलने वाला है, तो ये एक अच्छी बात है। बात करते हैं प्रोसेसिंग पावर की, तो यहाँ पर सैमसंग ने इस्तेमाल किया है क्वालकॉम का Snapdragon 750G, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, फाइव जी है। तो मेरे ख्याल से प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है और नो डाउट आपको परफॉर्मेंस में कोई भी कमी इस स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों को याद है कि यही प्रोसेसर सैमसंग ने अपना एम फोर्टी टू में भी इस्तेमाल किया था। आठ G B RAM one twenty eight G B का इंटरनल मेमोरी यहाँ पर आप लोगों को मिल जाएगा। बैक साइड में 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा का सेटअप मिलता है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस, पाँच का डेप्थ सेंसर और दो मेगापिक्सल का आप लोगों को मैक्रो लेंस मिलने वाला है और 16 मेगापिक्सल का आप लोगों को फ्रंट कैमरा इस स्मार्टफोन में मिल जाएगा। हालांकि बात करते हैं बैटरी कैपेसिटी की, तो यहाँ पर आपको थोड़ा कम बैटरी मिलेगा अगर एफ सीरीज़ से अगर आप लोग कंपेयर करें तो, क्योंकि सैमसंग अपने M series sorry F series में बहुत बड़ी बैटरी देता है। लेकिन यहाँ पर आपको मिलेगा चार हज़ार पाँच सौ मिली एम्पेयर की बैटरी। इसी के वजह से फ़ोन थोड़ा स्लिम होगा देखने में और देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो फ़ोन का फ़ोन में आपको चार हज़ार पाँच सौ मिली एम्पेयर की बैटरी मिलेगा और पच्चीस वाट का चार्जर मिलने वाला है। सैमसंग का वन यू आई थ्री मिलेगा, एंड्रॉयड इलेवन मिलेगा। तो ये सब जो नॉर्मल स्पेसिफिकेशन है ये सभी ठीक ही ठाक आप लोगों को मिल रहा है। अगर साढ़े बाईस हज़ार रुपये इसमें ओवरऑल फ़ोन काफ़ी अच्छा है, क्योंकि जो लुक दिया है सैमसंग ने वो भी यहाँ पर एक नया लुक है, आपको देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा होगा। आप लोगों को साइड माउंटेन फिंगरप्रिंट का सेंसर मिलेगा।
तो जो फ़ोन का लुक है वो फ़ोन का लुक मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया। पंच होल डिस्प्ले मिला है, लेकिन आपको कॉर्नर में पंच होल डिस्प्ले मिलेगा। तो ओवरऑल एक सैमसंग का ये स्मार्टफोन देखो तो आप लोग काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, मतलब डिज़ाइन भी अच्छा है, डिस्प्ले अच्छा है। हाँ, डिस्प्ले यहाँ पर सुपर एमोलेड हो सकता था, लेकिन अगर फिर सुपर एमोलेड डिस्प्ले मुझे लग रहा है कि अगर देता तो फिर से एम फोर्टी टू की तरह यहाँ पर आपको एच डी प्लस का ही रेजोल्यूशन मिलता, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को फुल एच डी और वन ट्वेंटी एच का रिफ्रेश रेट मिल रहा है। तो मेरे ख्याल से डिस्प्ले में भी आप लोगों को कोई भी शिकायत यहाँ पर नहीं होना चाहिए। ओवरऑल एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन है, कॉम्पैक्ट स्मार्टफोन यहाँ पर आप लोगों को सैमसंग दे रहा है। तो इसके लिए आप लोगों का क्या ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक ये वीडियो पहुंच जाए, और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.